नमस्ते साथियों, Physics ki Drishti में आप सबका फिर से एक बार स्वागत है। और इस बार हम GSET 2024 के लिए Quantum mechanics में क्या-क्या चीज़ें इंपॉर्टेंट है वो देखने जा रहे हैं। Quantum mechanics एक बहुत ही वास्ट सिलेबस है, बहुत ही लंबा, इसमें काफ़ी सारे टॉपिक्स है जैसे कि आप देख सकते हैं। तो इसमें से मिक्स क्वेश्चंस आते हैं, कुछ एक दो क्वेश्चन है वो थियोरेटिकल के बेस पे आते हैं, कुछ दो तीन क्वेश्चन आते हैं आपके इक्वेशन के बेस पे, और दो तीन जो क्वेश्चन आते हैं वो आते हैं आपके प्रॉपर्टीज के बेस पे। तो कौन सी थियरी है, कौन से वो इक्वेशन है या कौन सी जो प्रॉपर्टी है जो Quantum mechanics में आपको पढ़नी है, तो इस वीडियो में हम उसी की चर्चा करेंगे। देखेंगे कि कौन सा जो इम्पोर्टेंट पोर्शन मिलता है हमें Quantum mechanics में। तो चलिए शुरू करते हैं। इस पीडीएफ की शुरुआत होती है, या हम ऐसा बोल सकते हैं कि Quantum mechanics की शुरुआत होती है यहाँ से, फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट। सो ये एक थियरी है फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट, जिसमें होता है E is equal to H nu, जिसमें पता है कि मास जो है वो ज़ीरो है, चार्ज ज़ीरो है, क्वांटम नंबर्स जो है वो फोटॉन का ज़ीरो है। यहाँ से हमें ये इक्वेशन मिलता है E is equal to P C. तो क्या है फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट, वो हमें पढ़ना है, वो देखना है, और वो किस पे बेस्ड है वो भी देख लेना है कि जो फोटो करंट है वो इंटेंसिटी ऑफ लाइट के ऊपर बेस्ड है या उसके प्रपोर्शनली रिलेशन दिखाता है। इसमें से ये रिलेशन हमारे काम के है। हमें पता है कि E is equal to H nu होता है, nu is equal to C by lambda, तो E is equal to H C by lambda हो जाएगा, या एच सी न्यू बार भी हो सकता है। ठीक है, तो ये भी आपको देख लेना है। दूसरी जो थियरी आ रही है, जो दूसरी थियरी का नाम है कॉम्पटन इफेक्ट। कॉम्पटन इफेक्ट में हमें पता है कि जो भी वेवलेंथ आ रही है और जब भी, भी कोलिजन होगा तब क्या होगा, स्कैटर्ड इलेक्ट्रॉन, और जो भी वेवलेंथ है वो चेंज होगा आएगी, स्कैटर्ड फोटोन कहा जाएगा। तो वो चेंज कितनी होगी या क्वांटम इफेक्ट क्या है वो हमें देख लेना है, और उसका इक्वेशन ये रहा। वो चेंज कितना होगा, delta lambda is equal to lambda S minus lambda zero H upon M C one minus cos theta. और इसमें ध्यान ये रखना है कि पूरा जो कॉम्पटन इफेक्ट का कितना चेंज होगा वो थीटा के ऊपर बेस्ड है, ना कि वो वेवलेंथ के ऊपर बेस्ड है। ये एक चीज़ें हमें ध्यान रखनी। अब आगे देखते हैं, आगे की जो थियरी आती है वो डी ब्रॉगली, जिसको बोलते हैं वेव पार्टिकल डुअलिटी। इसमें तीन चार इक्वेशन इंपॉर्टेंट है और मैक्सिमम ये इक्वेशन इंपॉर्टेंट है, lambda is equal to H by P. आपको पता है कि लैम्बडा के जो रिलेशन है वो मोमेंटम के साथ भी है, और लैम्बडा के जो रिलेशन है या फ्रीक्वेंसी के जो रिलेशन है वो एनर्जी के साथ पे भी है। तो वेव पार्टिकल डुअलिटी के नेचर में ये जो इक्वेशन है वो कभी कभार हमें काम लग सकते हैं। वो पूछ सकते हैं कि भाई ये पार्टिकल है उसकी वेवलेंथ कितनी होगी, पार्टिकल की वेवलेंथ कितनी होगी। तो हमें पता है कि डी ब्रॉगली वेवलेंथ या वेव पार्टिकल डुअलिटी से ये इक्वेशन होगा और उसी से क्वेश्चन आ सकता है, जिसको मैंने यहाँ पर दिया हुआ है। ये रहा इक्वेशन जिससे आप फाइंड कर सकते हैं, ठीक है। अब आगे देखते हैं थोड़ा, ये जो है वो डबल स्लिट इंटरफेरेंस का एक्सपेरिमेंट है और ये एक इक्वेशन कभी कभार आ जाता है तो मैंने यहाँ टिक कर दिया है कि दो है तो उसकी इंटेंसिटी कितनी हो सकती है, मैक्सिमम कितनी हो सकती है या मिनिमम कितनी हो सकती है। अब हम आगे बढ़ रहे हैं तो ये तीन थियरी थी जिससे थियरेटिकल क्वेश्चंस आ सकते हैं और थोड़े बहुत इम्पोर्टेंट जो हम बोल सकते हैं ना इक्वेशन वो भी है। अब इसमें आ गए हम ऑपरेटर पे। ऑपरेटर पे आपको चार ऑपरेटर याद होने ही चाहिए, भले ही आप बाकी याद ना रखें। पहला याद होना चाहिए मोमेंटम ऑपरेटर, दूसरा वेलोसिटी ऑपरेटर, तीसरा काइनेटिक एनर्जी ऑपरेटर और चौथा एनर्जी ऑपरेटर। तो ये आपको याद रखना है। कभी कभार ऐसा भी पूछ सकते हैं कि ये ऑपरेटर किससे डिनोट हो सकता है, तो ये इसमें से डायरेक्ट क्वेश्चन बना हुआ आपको कभी कभार मिलेगा, हर बार नहीं मिल सकता। अब आगे देखते हैं। अब आगे जैसे ही जाएंगे तो ये रहा आपका कुछ जादू। आपको पता है कि ये जो है वो क्या है कि अगर आप किसी भी पार्टिकल का पोजीशन और मोमेंटम जो है वो एक साथ एक्यूरेट मेजर नहीं कर सकते, अनसर्टेनिटी है। वैसी ही अनसर्टेनिटी आपको एनर्जी एंड टाइम में मिलेगी और वैसी ही अनसर्टेनिटी आपको तीसरे में भी मिलेगी। तो ये भी चीज़ें आपको ध्यान रखनी है, कभी कभार यहाँ से क्वेश्चंस आ जाए। Schrodinger time independent and time dependent, obviously हमें ये इक्वेशन याद होनी ही चाहिए, क्या क्या मतलब है उसका और उस इक्वेशन को कैसे लिखे जा सकते हैं, ये आपको एक बार देख लेना। बाकी इसके जो क्वेश्चन कैसे बनेंगे वो मैंने काफ़ी सारे इस पीडीएफ में दिए, जैसे ये है कॉम्पटन इफेक्ट वाला क्वेश्चन, वो कैसे पूछा जाएगा। नीचे आप देखोगे तो वेलोसिटी के रिलेटेड इक्वेशन है। ये जो है जो मैंने इक्वेशन दिया था डी ब्रॉगली वेवलेंथ वाला, वो कैसे सॉल्व होता है। तो ये सारे क्वेश्चंस इस पीडीएफ में दिए गए हैं, तो आप एक बार इसको रेफर कर सकते हैं, ठीक है। तो ये तो हो गई चलो थियरी के बाद। अब आ जाते हैं मॉडर्न Quantum mechanics में, और जैसे ही मॉडर्न Quantum mechanics में आते हैं चीज़ें बात करते हैं या लोग बात करते हैं ऑपरेटर्स की। डिराक नोटेशन आ जाता है, श्रोडिंजर नोटेशन आ जाता है, और उसमें डायरेक्ट जो क्वेश्चन बनता है हमारा, जो मॉडर्न Quantum mechanics में जो क्वेश्चन बनता है वो क्वेश्चन बनता है यहाँ से प्रॉपर्टीज। हर लगभग 2024 के पेपर पे आपको दो या तीन क्वेश्चन प्रॉपर्टी के बेस पे मिलेंगे।
जैसे कि ये प्रॉपर्टी है वो कम्यूटेटर प्रॉपर्टी है, तो ये कैसे बिहेव कर रही है, ये कैसे बिहेव कर रही है, ये कैसे बिहेव कर रही है, उसका ट्रेस क्या होगा, ट्रेस साइक्लिक है या नहीं है। और 2021 में अगर आपने मेरा वीडियो देखा हो सॉल्यूशन, तो ये प्रॉपर्टी पूछी गई थी जिसका नाम है जैकोबी आइडेंटिटी। डायरेक्ट ये सवाल था कि ऑप्शन में से कौन सी आइडेंटिटी जैकोबी आइडेंटिटी है, ये रहा। तो ये आपको एक बार देख लेना है, यहाँ से क्वेश्चन आने की संभावना ज़्यादा है। आपको ये भी पता होना चाहिए कि ये पी और एच का क्या होता है, zero, because commutate with Hamiltonian है। यहाँ से आ जाते हैं पोस्टुलेट ऑफ Quantum mechanics. ये बेसिक चीज़ें हमें पता होनी चाहिए, इसीलिए जस्ट मैं आपके रेफरेंस के लिए दे रहा हूँ। बाकी जो इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं वो मैंने टिक करके पहले ही रखी है कि ये इक्वेशन एक इम्पोर्टेंट है, बाकी इक्वेशन याद रखने की आपको ज़रूरत है नहीं, क्योंकि ये तो बहुत बेसिक है पोस्टुलेट ऑफ Quantum mechanics. ठीक है, तो मैं ऊपर नहीं जा रहा। यहाँ से एक दो चीज़ें आप देख सकते हैं कि वो कैसे क्वेश्चंस पूछते हैं, बाकी इसको आगे छोड़ दीजिए, ये थियोरेटिकल मामला हो गया। अब आ गए हैं हम bounded and unbounded state problems में, जिसमें बाउंड्री कंडीशन आप ये वाली एक बार देख लेना कि कब वो बाउंड है, कब वो अनबाउंड है, कब वो क्लासिकल अलाउड है, कब वो क्लासिकल फॉरबिडन है, मतलब नॉट अलाउड है। वो सारी चीज़ें आपको देख लेना है। आपको पता होना चाहिए कि एनर्जी अगर पोटेंशियल से ज़्यादा है तो वो अलाउड है, एनर्जी अगर पोटेंशियल से कम है तो नॉट अलाउड है। तो ये डायरेक्ट क्वेश्चन ऐसे नहीं पूछते, वो ग्राफ बना के क्वेश्चंस पूछते हैं कि ये रहा ग्राफ, इसमें बता दो कौन सा अलाउड है और कौन सा नॉट अलाउड है। तो अगर ये कंडीशंस आपको पता है तभी जाके आप उसको संभाल पाओगे कि चीज़ें ऐसे दिखती है। जैसे यहाँ पर मैंने एक ग्राफ दिया है, इसमें से कौन सा रीजन अलाउड है और कौन सा फॉरबिडन है, ये आपको एक बार देख लेना। समझ में आ गई सारी बातें। और ये जो है वो particle in one dimensional box से क्वेश्चन आएगा ही आएगा, तो इसको आंख बंद करके याद रख लेना। ये वेव फंक्शन का इक्वेशन है या एनर्जी का इक्वेशन। आपको दिया जाएगा कि भाई जो particle in one dimension box में लेंथ एल है तो आपको यहाँ वैल्यू उसकी पुट कर देनी है। ये आपको दिया जाएगा कि ये भी एनर्जी में भी आपको लेंथ ही चाहिए, बाकी सब एन एन दिया जाएगा जो कौन से स्टेट में है, पाई कांस्टेंट है, एच कट यानी एच प्लान कांस्टेंट है वो कांस्टेंट है, मास मास ऑफ इलेक्ट्रॉन है वो भी आपको पता है। तो अगर आपको एल दिया जाए particle in one dimensional box से तो आपको एनर्जी या फिर वेव फंक्शन निकालना आना चाहिए। ये उतना इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है जितना सांस लेना इम्पोर्टेंट है, वैसा ही Quantum mechanics का पार्ट है, तो आप एक बार देख लेना, ठीक है। तो चलिए थोड़ा आगे बढ़ते हैं अब।
स्क्वायर वेल पोटेंशियल वाला ही मामला है, ठीक है। अब देखते हैं आगे। आगे देखने पे आपको ये पता चलेगा कि जो दूसरी कंडीशन है वो कौन सी है। ये रहा, ये सेम ही है, ये मैंने लिखा हुआ है विड्थ, यानी क्या जो भी विड्थ आपको दे, जैसे ये एक क्वेश्चन है जिसमें दिया गया है कि भाई कौन सा ठीक है, तो आपको पता है कि ये मेरा इक्वेशन है और उसमें क्या रख देना है, उसको आपको विड्थ फोर एल दिया हुआ है, हाँ तो ये फोर एल यहाँ रख दीजिए तो आपका आंसर आ जाएगा डी, यानी ये आंसर आ गया, ठीक है। तो ऐसे क्वेश्चंस भी कई बार पूछे जाते हैं, तो जिसका आपको ध्यान रखना है। देखो ये भी है expectation value of P square इतना हो गया, तो पी स्क्वायर की एक्सेप्टेशन वैल्यू कैसे निकाले, ऐसे निकालना है, ये आ गया। समझ में आया मेरी बात? तो ये इतना इम्पोर्टेंट है कि डायरेक्ट या इनडायरेक्ट आपको फ़ायदा करेगा ही करेगा, तो ऐसे क्वेश्चंस को आपको एक बार देख लेना। चलिए थोड़ा आप आगे बढ़े इस पीडीएफ में। ये रेफरेंस के लिए मैंने कुछ इक्वेशंस दिए हैं। इनफाइनाइट स्क्वायर वेल पोटेंशियल में कभी कभार ये इक्वेशन से क्वेश्चंस आते हैं, तो ये एक याद रख लीजिए। और वहाँ पर भी मामला विड्थ का ही है, विड्थ रख देंगे तो आपको उसका डेप्थ पैरामीटर मिल जाएगा। डेप्थ पैरामीटर कौन सा है, या कभी कभार खोजने को देते हैं या कभी कभार ये रेंज दे देते हैं, तो आपको जस्ट ये देख लेना है, बाकी सब चीज़ें आपको इसमें से छोड़ देनी। जस्ट रेफरेंस के लिए आप देख सकते हैं, बाकी उतना चीज़ें इंपॉर्टेंट नहीं है कि वो पेपर में gset के पूछा जा सके। समझ गए आप? तो चलिए अब आगे देखते हैं थोड़ा, अब कौन सा पॉइंट हमारे लिए बहुत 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 इंपॉर्टेंट है। तो अब हम आ गए हैं हार्मोनिक ऑसिलेटर पे, और हार्मोनिक ऑसिलेटर पे डायरेक्ट एनर्जी के इक्वेशंस आपको मिलेंगे। कैसे? जैसे ये, इसमें आप डाल दीजिए एन की वैल्यू, वो फर्स्ट स्टेट में है या फर्स्ट एक्साइटेड स्टेट में है या सेकंड स्टेट में है, जैसे एन की वैल्यू डाल देंगे आपको आंसर मिल जाएगा। तो यहाँ से क्वेश्चंस आते हैं, ये इक्वेशन हमारे लिए इम्पोर्टेंट थोड़ा सा रहेगा। उसकी डी जनरेसी कितनी रहेगी वो भी कभी कभार पूछ लेते हैं, तो ये भी एक डी जनरेसी और वो नॉन डी जनरेट है या नहीं है वो भी हमारे लिए थोड़ा सा इम्पोर्टेंट रहेगा। ये कुछ कुछ एग्जाम्पल मैंने दिए हुए हैं, आप देख सकते हैं, समझ गए। तो चलिए थोड़ा आप आगे बढ़े। अब आ गए हम प्रॉपर्टी वाले क्वेश्चन पे। यहाँ से शुरू होती है प्रॉपर्टीज, ये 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 डायरेक्ट पूछा गया है 2021 के पेपर में कि भाई बता दो ए और ए प्लस का क्या होगा। तो आपको पता होना चाहिए वन होगा या ज़ीरो होगा या माइनस वन होगा या आई, ये चार ऑप्शन दिए थे तो हमें पता है कि ए हो। या फिर चारों ऑप्शन में बोलेंगे कि ये दो सही है या ये दो सही है या और कोई सही है, तो आपको पता होना चाहिए कि हाँ भाई ये सही है ये गलत है, ठीक है। और लेडर ऑपरेटर से भी क्वेश्चंस आते हैं, तो वो मैंने यहाँ पर नीचे दिए गए हैं लेडर ऑपरेटर्स, देखते हैं किस पेज पे जाके ये रुक रहा है। ये रेफरेंस के लिए क्वेश्चंस हैं।
हाँ, एंगुलर मोमेंटम में ही लैडर ऑपरेटर आएगा ऑब्वियसली। एल हमें पता है क्या है, आर क्रॉस पी है, उसका जो मैट्रिक्स फॉर्म बनता है वो ये बनता है, और यहाँ से आपको मिलेगा ये questions. L X L Y क्या होगा, I H cut L Z, L X L Z क्या होगा, कब वो ज़ीरो होगा, कब वो ज़ीरो नहीं होगा। लैडर ऑपरेटर पे हम आ गए, ये भी उतना ही इम्पोर्टेंट। यहाँ से दो सवाल बनेंगे, एक लैडर ऑपरेटर से और एक मैंने बताया ना ए और ए प्लस वाला या कोई और दूसरी प्रॉपर्टी से। एक्स के साथ एल के क्या रिलेशन है, या एल स्क्वायर और एल प्लस का क्या है, ज़ीरो है, L Z L plus minus का क्या है, एच कट एल जेड है। ये सारी चीज़ें आपको याद रखनी है। यहाँ से आपका एक क्वेश्चन आएगा ही आएगा, ये उतना इम्पोर्टेंट है, ठीक है, समझ गए आप। चलिए तो आगे देखते हैं। लैडर ऑपरेटर, ये है एक्सेप्टेशन वैल्यू, यहाँ भी से भी आपको देख लेना है, वो सिमिलर ही चीज़ें हैं। अगर उसके साथ आप इसको रिलेट कर पाओ कि कब वो ज़ीरो हो रहा है, कब वो एम स्क्वायर एच कट हो रहा है, तो ये L square S square H cut हो रहा है, तो वो चीज़ें आपको एक बार याद रख लेनी। ये चीज़ें याद रखोगे तो डायरेक्ट आपको क्वेश्चन मिलेंगे और डायरेक्ट आप टिक कर पाओगे, ठीक है। नहीं याद रखोगे तो फिर वही गुत्थी है जिसको आपको सुलझाना है। एक या दो मार्क्स के लिए पेपर रह जाता है, तो आपको लगा होना चाहिए कि काश ये मैं देख लेता तो मेरे दो मार्क्स आ जाते और gset मेरा क्वालिफाई हो जाता। जैसे एल के एक्स के साथ रिलेशन है या एल के एल के साथ है, वैसे ही एल या एस के साथ है या एस एस के साथ है, ये चारों चीज़ें हैं। देखिए अगर वहाँ पर एल एक्स और एल वाई है तो उसका आंसर आया I H cut L Z, वैसे ही एस एक्स एस वाई है तो I H cut S Z. तो सिर्फ सिंबॉलिक चेंज है, बाकी जो प्रॉपर्टीज़ हैं वो कहीं ना कहीं जाकर सिमिलर ही है, तो ये भी चीज़ें आपको ध्यान रखना, ठीक है। अब आ जाइए प्रॉपर्टीज़। 2021 में से ये जो दो ग्रीन बॉक्स है, जो ग्रीन फ्लैग आपके लिए है, यहाँ से क्वेश्चन पूछे गए थे कि भाई सिग्मा एक्स या सिग्मा वाई, ये वाला एक क्वेश्चन पूछा गया था। दूसरा वाला कहाँ गया, सिग्मा एक्स सिग्मा वाई, या नहीं नहीं कहाँ गया, हाँ सिग्मा एक्स सिग्मा वाई कहाँ गया, हाँ ये रहा sigma X sigma Y two I sigma Z, ये क्वेश्चन पूछा गया था। एक पेपर में ये भी क्वेश्चन आया हुआ है। तो ये जो है दो ग्रीन बॉक्स जो है वो आपके लिए ग्रीन फ्लैग है। ग्रीन फ्लैग का मतलब जानते हैं ना आप, ये सारी प्रॉपर्टीज डायरेक्ट पूछी जाती है, तो जिसको पता है वो एक ही सेकंड में टिक्स को टिक कर सकता है, तो हमें भी ये याद रखनी, ठीक है। तो प्रॉपर्टीज के क्वेश्चंस यहाँ से आएंगे। इस पीडीएफ का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप जाके चेक कर सकते हैं, क्लिक करिएगा लिंक पे, आपको डायरेक्ट ही ये पीडीएफ मिल जाएगी। तो नोट्स के लिए यहाँ वहाँ आपको ढूंढने की ज़रूरत नहीं। चलिए अब आगे देखते हैं थोड़ा कि कहाँ से इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट ऐसे क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। देखो ये फाइंड दस, ओके, या फिर डायरेक्ट प्रॉपर्टीज पे ही क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, तो वो इतनी इंपॉर्टेंट चीज़ है। अब आ गए हैं हम additional of addition of angular momentum पे, यानी हमें पता है कि एस क्या है, S plus S one plus S two, J क्या है, टोटल एल प्लस एस है, ये क्या है, J is equal to J one plus J two है। तो इसमें जो क्वेश्चंस बनते हैं वो ऐसे बनते हैं, ये कपल स्टेट है, आगे देखिए ये पाई वाला, चलिए इसको छोड़ दीजिए, कहाँ गया वो। आपको जो क्वेश्चन मिलेंगे वो ऐसे मिलेंगे, ये एग्जाम्पल मैंने यहाँ पर दिया हुआ, वो बताएंगे कि भाई एक जो इलेक्ट्रॉन है वो उसका स्पिन ये है, उसका एंगुलर मोमेंटम ये है, तो स्पिन दिया है, एंगुलर मोमेंटम दिया है, तो बोलेंगे कि टोटल निकालो, तो आपको पता होना चाहिए कि दोनों का सम टोटल है। फिर जो भी टोटल मिल रहा है उसका माइनस या जे वन या जे टू है तो टोटल क्या होगा, J one plus J two होगा। ये भी आपको पता होना चाहिए, तभी जाके ये बातें बनेंगी, तभी जाके ये चीज़ें बनेंगी। यहाँ पर इक्वेशन का सारा खेल आ जाता है, ठीक है। ये अप डाउन क्वार्क्स है, कभी-कभी आपको याद रहे ना रहे। हाँ इसी में है, ये स्पेशल हार्मोनिक्स आ गया, नहीं शायद इसमें नहीं है, यहीं पर ये चीज़ें ख़त्म हो जा रही है। यहाँ पर वो इक्वेशन मिला नहीं मुझे, लेकिन आपको देख लेना है कि यहाँ से कभी कभार क्वेश्चंस आते हैं। ये ग्रीन फ्लैग इसलिए, ठीक है। तो चलिए मैं इस पीडीएफ में है जो आपको दिखा देता हूँ। हम्म, कम्यूटेटर रिलेशन वही रिलेशन है, लेकिन यहाँ पर एच आ गया है कि एच का एल के साथ क्या रिलेशन है, तो आपको पता ही ये क्या होता है, ये ज़ीरो होता है, ये वही एनर्जी वाला इक्वेशन है, तो चीज़ें यहाँ पर रिपीट हो रही है। ये एक याद रखिएगा पैरिटी ऑपरेटर का। हाँ यही मैं ढूंढ रहा था। आपको पूछेंगे कि जो पैरिटी है एल की वैल्यू, वो एल की वैल्यू आपको इवन मिल रही है तो ज़ीरो है, ऑड मिल रही है तो नॉन ज़ीरो है यानी माइनस वन, तो वो आप रखेंगे। फिर आपको स्पिन या पैरिटी पे क्वेश्चंस आएंगे, वो एक चीज़ें आपको देख लेनी है, ठीक है। ये पैरिटी ऑपरेटर वाला एक पॉइंट रह जा रहा था जो यहाँ पर आ गया है। कौन सी L Z square state eigen state है तो डेल्टा एम एल ज़ीरो होगा, एल स्क्वायर है तो डेल्टा एल ज़ीरो होगा, एच है तो डेल्टा एन ज़ीरो होगा। और ये जो तीसरा है वो एक बार पूछा गया है कि अगर एच एक आइगन स्टेट है तो क्या होगा और किस में होगा, तो डायरेक्ट पूछेंगे तो डेल्टा एन ज़ीरो दे देंगे, या फिर पूछेंगे कि ये जो है वो एस से एस पे जाके आइगन स्टेट बन रहा है, एल से एस पे जाके, तो आपको पता है इसका अगर आप सब्सट्रैक्शन ले एस वन माइनस वन तो क्या होगा, वो ज़ीरो होगा। मतलब ये थर्ड वाली प्रॉपर्टी हमारे लिए इम्पोर्टेंट थी, यहाँ से क्वेश्चन आए हैं तो संभावना है कि ये दो भी उतने इम्पोर्टेंट रहे इस चीज़ में, ठीक है। अब आगे देखते हैं, हाइड्रोजन मॉडल पे आ गए, यही मैं ढूंढ रहा था ये, इसमें जे क्या है, J is equal to N minus L minus one. ये नोड्स ऑन रेडियल एक्सिस है, कभी कभार आपको पूछा जा सकता है। एनर्जी का इक्वेशन हमें पहले से ही पता है, उसकी जो रेडियस है वो भी हमें पहले से पता है। तो ये सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो हमें पहले से थोड़ी थोड़ी पता है। देखना इसमें क्या रहेगा, जो देखना है इसमें वो ये रहेगा, कहाँ गया एन स्क्वायर, हाँ एन स्क्वायर आ गया। अच्छा ये ये जो डी जनरसी वाले हैं कि ये फर्स्ट एक्साइटेड स्टेट में है तो एच एटम कहाँ पर होगा, तो ऐसे क्वेश्चन कभी कभार वो पूछ लेते हैं, तो जिसका आपको ध्यान रखना है। ठीक है, समझ गए कि नहीं समझ गए? चलिए ये भी एक डी जनरसी का क्वेश्चन है। तो डी जनरसी पे एक या दो क्वेश्चंस, एक दो या एक या दो क्वेश्चन मैंने पिछले साल के पेपर में देखे थे, दो तीन साल के पेपर में, तो मैंने यहाँ पर आपका आपको वो जिक्र में बता दिया है कि डी जनरसी भी हमारे लिए इम्पोर्टेंट रखता है। चलिए अब आगे देखते हैं। ये भी सारे सारे वही क्वेश्चंस हैं जो आप एक बार देख लेंगे तो आपको पता चल जाएगा। अब ये पार्टिकल्स में से आपको पता है कि जो बोसोनिक बिहेवियर है वो किसका है, फोटोन का है, और इलेक्ट्रॉन का क्या है, फर्मियॉन्स का है, यानी नंबर में। तो ये भी चीज़ें हमें याद है। इसमें से आपको एक क्वेश्चन है वो फुगासिटी का मिलेगा कि फोटोन के लिए फुगासिटी की वैल्यू कितनी होती है या फिर इलेक्ट्रॉन के लिए फुगासिटी की वैल्यू कितनी होती है। तो ये एक बार आप चेक कर लेना कि बोसॉन के लिए फुगासिटी की वैल्यू कितनी होती है, फर्मियॉन्स, फर्मियॉन्स यानी इलेक्ट्रॉन्स के लिए फुगासिटी की वैल्यू कितनी होती है। तो ये एक इम्पोर्टेंट क्वेश्चन रहेगा ये पार्टिकल में से। ठीक है, तो आपका एक दो मार्क्स यहाँ से आपको मिल जाएगा। आपको पता है सिमेट्रिक बोसॉन है, एंटी सिमेट्रिक फर्मियॉन्स है, ये भी चीज़ें हमें पता ही है। उसमें आता है वही डीजनरेसी वाला, तो कैसे निकालनी है उसका इक्वेशन यहाँ पर दिया गया है और उसकी जो प्रॉपर्टीज निकल के आते हैं वो ये रही। तो ये वन टू थ्री फोर ये भी आपको देखना है, और ख़ास करके सिंगलेट कब है और ट्रिपलेट कब है ये चीज़ें याद रखनी है। दोनों वही है, sigma one into sigma two. अगर वो सिंगलेट दे रहा है तो माइनस थ्री है, ट्रिपलेट है तो वो वन देगा। तो ये भी चीज़ें हमें थोड़ी सी ध्यान रखनी है। ये चीज़ें शायद आ गई है। ये हिल्बर्ट स्पेस का एक क्वेश्चन है, तो ये याद रखिएगा, कभी कभार ये पूछेंगे तो हमारा आंसर क्या होगा, हमारा आंसर हमेशा एट ही होगा। चलिए, तो शायद ये चीज़ें ख़त्म हो गई हैं। और नेक्स्ट जो है वो पर्टर्बेशन थियरी, ये एक थियरी देख लेना कि पर्टर्बेशन यानी क्या, तो आपको पता ही है कि कोई भी स्मॉल पर्टर्बेशन आएगा तो वो चेंज हो जा रहा है। अनपर्टर्ब हैमिल्टोनियन और उसका चेंज लिखते हैं तो वो नया हैमिल्टोनियन निकल के आता है। और कैसे आता है वो एक एग्जाम्पल अगर आप कोई सा भी देख लेंगे, शायद यही एग्जाम्पल देख लेंगे तो वो उसके लिए इनफ होगा। कभी कभार पूछ लेते तो पूछ लेते, बाकी ये उतना ज़रूरी है नहीं। तो ये दूसरा एग्जाम्पल आप उसके लिए देख सकते हैं कि आपको कैसे निकालना है अनपर्टर्ब थियरी से।
मतलब अनपर्टर्बेशन थियरीज। और शायद आगे एक डब्ल्यू के बी अप्रोक्सीमेशन होगा, ये एक चीज़ें इंपॉर्टेंट है, ये एक इक्वेशन याद रखिएगा, शायद यही इक्वेशन डायरेक्ट दे देंगे, ठीक है। और डब्ल्यू के बी अप्रोक्सीमेशन इसका लास्ट टॉपिक होगा इस पीडीएफ का। अच्छा, ये भी क्वेश्चन जा रहा है, आप मेरी चीज़ हमेशा ध्यान रखना, वो डायरेक्ट ही पूछ लेंगे कि नीचे दिए गए ऑप्शन में से फर्मी गोल्डन रूल का इक्वेशन कौन सा है, और इसका जो इक्वेशन है वो एक नहीं है, दो तीन टाइप से लिखा जा सकता है, तो वो कौन सा कौन सा टाइप है वो भी आप एक बार देख लीजिएगा और आप गौर करिएगा जब पेपर निकलेगा 2024 का, ये होगा होगा और होगा, फर्मी गोल्डन रूल का जिक्र होगा होगा और 100% होगा, तो ये भी आपको एक बार देख लेना। अब शायद स्कैटरिंग थियरी पे हम आ गए हैं, स्कैटरिंग थियरी जस्ट आप देख लीजिएगा, उतना कुछ है नहीं इसमें। और शायद लास्ट जो पॉइंट है वो डब्ल्यू के बी अप्रोक्सीमेशंस है, तो डब्ल्यू के बी अप्रोक्सीमेशन में भी अच्छा वो चला गया, ठीक है ठीक है, कोई बात नहीं। तो अब आगे देख सकते हैं, हाँ आ गया डब्ल्यू के बी अप्रोक्सीमेशन। इसका अप्रोक्सीमेशन में सेमी क्लासिकल अप्रोक्सीमेशन है, वो एक बार आपको देख लेना है। और, और उसका जो इक्वेशन है शायद यही है, ये जो इक्वेशन है वो शॉर्टकट मेथड है, डायरेक्ट एनर्जी से क्या है तो जो भी दिया है वो एम की वैल्यू रख दीजिएगा, आपको ये शॉर्टकट मेथड याद रख लेनी है। तो उसकी जो चीज़ें हैं वो सारी चीज़ें यहाँ पर ख़त्म हो जा रही, ठीक है। तो ये हमारा 144 पेज का जो पीडीएफ था वो यहाँ पर ख़त्म हो रहा है, और इसमें से इम्पोर्टेंट कितनी चीज़ें हैं वो मैंने आपको पहले से बता दी। 2021 का पार्ट वन और पार्ट टू का दोनों का सॉल्यूशन है वो हमारी चैनल पे पहले से ही अपलोडेड है, और नेक्स्ट एक वीक के अंदर आपको 2022 और 2023 दोनों के सॉल्यूशन जो है वो इस चैनल पे मिलेंगे। तो हमारा चैनल का नाम आपको याद ही है, Physics ki Drishti, तो इसको सब्सक्राइब करके रखिए। और इस पीडीएफ का लिंक आपको इसी चैनल के डिस्क्रिप्शन में दिया है, तो आप वहां जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। आपको अगर ऑल नोट्स चाहिए, ऑल नोट्स पीडीएफ, तो हमारे वो दिवाली गिफ्ट वाले वीडियो में दिया गया है, तो आप उस वीडियो को भी चेक कर सकते हैं, इस सॉल्यूशन को भी चेक कर सकते हैं। तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें इस चैनल को और हमारे साथ जुड़े रहिए। Thank you, thank you.